फिर मैं एक इनपुट ले रहा हूँ, सेम इनपुट ले लीजिए, हमको दोबारा कमेंट लिखना ना पड़े, ठीक है। फिर सेम मैं यहाँ पर आपका टाइमर ले लीजिए, वही वन ले लीजिए और हैश के अभी मैं डायरेक्ट डाल दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। ब्लॉक के अंदर मैं डायरेक्ट जाके नहीं डाल रहा हूँ, मैं डायरेक्ट डाल दे रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं क्या ले रहा हूँ, वन सेकेंड ले रहा हूँ इस टाइमर में, ठीक है। यहाँ पर ले लिया। अब दूसरे पहले एग्जाम्पल हम लोगों ने क्या किया था कि इसकी बिट से हम लोगों ने, इसकी कंप्लीशन फ्लैग बिट से हम लोगों ने अपना फ्लिकर बिट भी ऑन कराया था और टाइमर भी ऑन कराया था। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं अगर यहीं पर मैं दूसरा टाइमर ले लूँ अपना ऑफ टाइमर, ठीक है। अब मैं इसको टाइमर नंबर टू है मेरा, और अब मैं देखिए यहाँ पर टाइम हमको लेना है। यहाँ पर पिछले देखिए ऑपरेशन मेरा वो सेम होना है, तो ऑपरेशन जो है मेरा, हमको मेरा ऑपरेशन सेम होना है जो वहाँ पर भी किया था फर्स्ट मेथड में, हमको भी वही चाहिए अभी भी, और बस हम दूसरे तरीके से कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जब मेरा इनपुट ऑन, अच्छा पिछले एग्जांपल में देखिए मेरा कि मेरा दूसरा टाइमर जो हमारा ऑफ टाइमर वो कब ऑन हो रहा है, इसके एक सेकंड कंप्लीट होने के बाद मेरा वो टाइमर ऑन हो रहा है, और उसका टाइम हम लोगों ने एग्जैक्टली वही रखा है जो इसका रखा है, ठीक है। ये जो हमारा टाइमर है इसकी जो वैल्यू है वन सेकेंड, तो उस वाले मेथड में, फर्स्ट मेथड में जब हम लोगों ने टाइमर का वैल्यू रखा तो वो वन सेकेंड रखा, यानी कि इसके टाइमर का टाइम कंप्लीट करेगा तब मेरा वो ऑन होगा। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम ट्वेंटी डाल देंगे, ठीक है। यानी अभी देखिए मेरा जो मेन इनपुट है आपका ये है, ठीक है, मेरा आप मेन इनपुट है जो हम एक बार ऑन करके छोड़ देंगे, ठीक है, वो ऑन रहेगा। और यहाँ पर मेरा जैसे ही मेन इनपुट ऑन हुआ मेरा दोनों टाइमर चालू हो गया, ऑन टाइमर भी चालू हो गया, ऑफ टाइमर। लेकिन मेरा ऑन टाइमर की जो वैल्यू है वो टेन है, यानी वन सेकेंड है, और इसकी वैल्यू जो है वो टू सेकेंड्स है, यानी इसमें एक सेकेंड का डिले होना चाहिए, चाहे आप उससे करें चाहे ऐसे करें। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक सेकेंड का डिले दे दिया। अब हमारा जो मेन फ्लिकर बिट है।
वो तो ऑन हमेशा हमको इसी से कराना है, टाइमर वन से, जो हमारा टाइमर ऑन टाइमर है। और हम अपना आउटपुट ले लेंगे, यानी वही जो हमारा फ्लिकर बिट है, सेम एड्रेस डाल देता हूँ मैं कि दोबारा कमेंट ना लिखना पड़े, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पर हम लोगों ने ट्वेंटी सेकेंड्स लिया, तो अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक मिनट, सॉरी एक मिनट, यहाँ पर आपका रहेगा ये, ठीक है। इसको मैं जो है यहाँ पर थोड़ा सा ठीक है, मैं यहाँ पर क्या डाल देता हूँ आपको, दूसरा टाइमर का एनसी डालना है ना हमको, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा यहाँ डिलीट कर देते हैं। ये मैंने यहाँ से लाइन इधर से डिलीट करके, यानी कि मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसको इधर शिफ्ट कर लिया है, ठीक है। बस कुछ नहीं किया है कि बस मुझे टाइमर, इस वाले टाइमर का जो एनसी है हमारे सेकंड टाइमर का, ऑफ टाइमर का, इससे मेरा दोनों टाइमर रीसेट होना चाहिए, इसलिए मैं मुझे यहाँ पर लेना है। क्योंकि अगर अंदर ले लेंगे, यहाँ पर हम ले लेते तो हमारा सिर्फ ये वाला टाइमर रीसेट होता, ये वाला टाइमर रीसेट नहीं होता, तो मेरा ऑपरेशन नहीं होता एज रिक्वायर्ड, ठीक है। तो अब इसको सिमुलेट करके देख लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर।
देखिए आपका ऑपरेशन हो रहा है। एक सेकंड के लिए आपका टाइमर ऑन है, फिर ऑफ है, फिर ऑन है, फिर ऑफ है, सॉरी फ्लिकर बिट आपका ऑन है, ऑफ है, ऑन है, ऑफ है, और ये साइकिल चलता रहेगा। सेम वही प्रोसेस है इसमें, बस हम लोगों ने क्या किया है कि उसमें हम हमारा जो दूसरा टाइमर है ऑफ टाइमर, हम इससे पिछले मेथड में हम लोगों ने इसी कंप्लीशन फ्लैग बिट से ऑन कराया था, तो हम लोगों ने सेम टाइम दिया था, क्योंकि इस वाले टाइमर और इस वाले टाइमर में का जो डिले है वो वन सेकेंड होना चाहिए। यानी कि अगर मेरा ये वाला टाइमर जब एग्जीक्यूट करें, उसकी जो कंप्लीशन फ्लैग बिट जब एग्जीक्यूट करे और इसकी जो कंप्लीशन फ्लैग एग्जीक्यूट करे, तो उन दोनों में, यानी इन दोनों में हमारा एक सेकंड का डिले होना चाहिए। तो हम लोग इसमें क्या किया है कि इसका अगर हम लोगों ने वन सेकंड लिया है तो इसका हम लोगों ने टू ट्वेंटी सेकंड लिया है, यानी ये वन सेकंड के बाद जब मेरा एग्जीक्यूट कर जाएगा तो ये मेरा टू सेकंड्स के बाद इसका एग्जीक्यूट करेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर जब मेरा एग्जीक्यूट कर रहा है तो एन सी जो हम अभी नेकेड आई से हम विजुलाइज नहीं कर सकते, क्योंकि वो तुरंत मेरा रीसेट होके, तो जब तुरंत मेरा ये एन सी जब ओपन हो रहा है तो उसके बाद मेरा ये भी टाइमर रीसेट हुआ और ये भी टाइमर रीसेट हुआ, तो मेरा क्या हुआ, तो दोबारा से मेरा वो दोबारा अपनी इनिशियल पोजीशन पे आ रहा है एन सी, तो वो हम विजुलाइज नहीं कर सकते हैं, ये आपको ऑपरेशन समझना पड़ेगा। तो ऐसा हम फ्लिकर बिट्स को जो है ना क्रिएट कर सकते हैं। और भी हम आगे एग्जांपल्स में अब देखेंगे अगले सेशंस में, डिफरेंट एग्जांपल्स में, जिसमें हम साइक्लिक ऑपरेशन भी लेंगे और लंबा भी लेंगे, ठीक है। ठीक है, तो अगले सेशन में देखते हैं।